हेलो दोस्तों दोस्तों मैंने अभी अभी प्राइम वीडियो पर reacher का सीजन वन देख कर कंप्लीट किया है। टोटल आठ एपिसोड है, छः घंटे चालीस मिनट के आसपास की कुछ लेंथ रही होगी इस सीजन वन की। एंड परसों पहले तीन एपिसोड इस शो के hindi में रिलीज हो रहे हैं सीजन टू के। And let me tell you दोस्तों, एक्सपेक्टेशंस ग्रेट थी, लेकिन भाई ये डिसअपॉइंट करता है उस लिहाज से जो मैंने सोचा था वहाँ तक तो ये शो नहीं पहुँच पाता। एक चीज़ यहाँ पर अच्छी ये हुई है सीज़न वन में कि इसको कंक्लूड कर दिया गया है, मतलब सीज़न टू जो शुरू होगा वो जैक रायन के प्रत्येक सीज़न की तरह अलग कॉन्सेप्ट अलग कहानी के साथ शुरू होगा, जहाँ पर हमको मेन कैरेक्टर्स तो देखने को मिलेंगे लेकिन सपोर्टिंग कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं या नहीं, जैसे वो दोनों पुलिस वाले थे उनके बारे में मुझे कोई पता नहीं है कि सीज़न टू में वो हमको देखने को मिलेंगे या नहीं। तो भाई सीज़न वन पहले छः एपिसोड तक तो भाई यार मैं पूरी तरह से डिस्कनेक्टेड था, क्योंकि इस शो में कोई एक्साइटमेंट नहीं है, कोई इंटेंसिटी नहीं है, कोई थ्रिल नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। एंड ये पूरी तरह से हुक एंड बुक करके भी नहीं रख पाता। जो राइटिंग है वो बहुत ज़्यादा ढीली है। मैं लगभग पूरी तरह से ही पहले छः एपिसोड में डिस्कनेक्टेड रहा था, मतलब सातवें एपिसोड में भी मुझे वक्त लगा इन्वेस्ट होने में, लेकिन पहले छः एपिसोड तक तो पूरी तरह से डिस्कनेक्टेड में, पूरी तरह से, मतलब कुछ भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा एंगेजिंग नहीं और बहुत ज़्यादा कुछ भी ऐसा नहीं जिसके साथ आप कनेक्ट कर पाओ पूरी पूरी तरह से, पूरी डीप में इस शो के साथ जा पाओ। मैं बस देखता जा रहा था, कहानी जो थी वो इंटरेस्टिंग लग रही थी, लेकिन इसका जो एग्जीक्यूशन है, जो प्रेजेंटेशन इस शो का है वो अच्छा नहीं। राइटिंग बहुत ज़्यादा मुझे ढीली, ठंडी और लेंदी फील हुई, बहुत ज़्यादा लंबा फील होता है शो, जबकि नहीं होना चाहिए। तो मुझे तो ऐसी वाली फीलिंग आ रही थी, मैं ये मुझे लग रहा था अंदर से कि जैसे सोनी का जो क्राइम पेट्रोल होता है बस वही कहानी इस शो की है। लेकिन धीरे धीरे अब क्योंकि लंबा खींचा गया है तो धीरे धीरे और भी कुछ चीज़ें आती जाती हैं सामने। तो भाई कहानी पहले तो मैं ये बताता हूँ कि reacher एक फॉर्मर यूएस मिलिट्री पुलिसमैन है, जैसा कि यहाँ पर बताया भी गया था, एंड वो एक्सटेंसिव इन्वेस्टिगेटर और कॉम्बैट एक्सपीरियंस उसके पास है, मतलब बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है वो, एंड वो घुमक्कड़ है। पूरे यूनाइटेड स्टेट्स में वो एक टाउन से दूसरे टाउन घूमता रहता है, एंड वो पहुंचता है एक फिक्शनल टाउन में जिसका नाम है मार्ग्रेव। वहाँ पहुंचता है एंड उसको वहाँ पर एक मर्डर के लिए अरेस्ट किया जाता है। जब पता चला कि उसने मर्डर नहीं किया, फिर वो छूटता है जेल से, एंड उसके बाद वो दो पुलिस वालों के साथ शामिल हो जाता है जो ईमानदार थे, एंड उनके साथ शामिल होने का जो रीज़न था वो भी एक पर्सनल वजह थी, जो फर्स्ट एपिसोड के अंत में आपको पता चलेगी कि वो क्या थी। एंड उसके बाद वो वहाँ के कुछ लोगों से निपटता है जो भ्रष्ट हैं, कुछ पुलिस वाले भी हैं, कुछ नेता हैं, कुछ बिजनेसमैन हैं, कुछ टाइ बिजनेस टाइकून हैं, एंड उसमें बिजनेस टाइकून का एक लौंडा है जो काफ़ी कमीना है, तो उन सब में उलझ जाता है, उन सबसे निपटता रहता है, पता लगाने की कोशिश करता है कि वो मर्डर्स एक नहीं एक से ज़्यादा मर्डर यहाँ पर होते हैं। वो पता लगाने की कोशिश करता रहता है कि वो मर्डर कौन कर रहा है, क्यों कर रहा है, एंड इस टाउन में मार्ग्रेव इस टाउन में क्या क्या चल रहा है। तो कहानी बस ये है। एंड फर्स्ट सीजन में कंक्लूड हो जाता है कि कैसे क्या किसने क्यों किया, एंड वो सब चीज़ें रिवील हो जाती हैं। तो छठे एपिसोड के बाद सातवें एपिसोड से रिवील होना शुरू होता है कि एक्चुअली इस टाउन में चल क्या रहा है एंड क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है, कौन कर रहा है, तो वो है। बाकी लास्ट एपिसोड जो था वो पूरी तरह से आपको हुक एंड बुक करके रखेगा। मैंने ऐसा एक्सपीरियंस किया। एंड एक चीज़ और है इस शो की बुक जो ग्रेट है वो है इसका एक्शन। भाई फाइट फाइटिंग सीन्स हो, कॉम्बैट सीक्वेंसेस हो या फिर गन शॉट्स हों, भाई सब एक से बढ़कर एक है। मतलब जो फाइट कॉम्बैट सीक्वेंसेस हैं भाई सब बेहतरीन थे, मतलब देखने में इतने ग्रेट लगते हैं कि क्या ही कहना है। वो जो एक्टर है एल एच Alan Ritchson, जिसने जैक Reacher को प्ले किया है, उस पर वो एक्शन सीक्वेंसेस, वो कॉम्बैट सीक्वेंसेस परफेक्टली शूट करते हैं। मतलब बिल्कुल लगता है कि हाँ ये बंदा उठा के पटक सकता है किसी को भी। एंड जिस तरीके से उसने मार काट मचाई है यहाँ पर, मतलब जो लोगों को वो मारता है भाई सब क्या ही कहना, मतलब मज़ा आ जाता है। एंड कहीं से भी नहीं लगता कि ये फेक हो सकता है या बनावटी हो सकता है। बाकी उस कैरेक्टर में मतलब यूँ कहूँ कि मैं पूरी तरह से पूरी तरह से डीपली उस कैरेक्टर में मैं नहीं जा नहीं जा पाया। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए मैं बात करूं तो जैसे रणबीर कपूर का कैरेक्टर है एनिमल फिल्म में, उस कैरेक्टर के साथ हम अंदर तक इन्वेस्टेड होते हैं। मतलब उसके साथ अगर कुछ होता भी है तो उसको लेकर हमको फील होता है कि भाई इसके साथ कुछ बुरा हुआ। लेकिन इस कैरेक्टर के साथ तो मैं कहीं पे भी फील ही नहीं कर पा रहा था कि इसके साथ कुछ अच्छा हो रहा है या बुरा हो रहा है या कुछ भी कुछ उस तरीके का हो रहा है जिसको लेकर हम इमोशनली टच कर पाएँ या फील कर पाएँ उसके लिए। बाकी और कैरेक्टर्स हैं, जैसे वो जो लड़की थी रोस्को जिसका नाम है, पुलिस वाली जो महिला पुलिस थी, उसके साथ उसकी केमिस्ट्री जो थी वो थोड़ी अच्छी लगती, लेकिन लगभग पूरी तरह से मैं डिस्कनेक्टेड रहा हूँ पहले छः एपिसोड तक। राइटिंग जो है वो अच्छी नहीं है, लेकिन जो कहानी है वो कुछ अच्छी हो सकती थी एंड एपिसोड कम होते। पहले तो ये शो बहुत ज़्यादा लेंदी, बहुत ज़्यादा खींचा हुआ फील होता है जो कि नहीं होना चाहिए था। कल मैंने वो शो शो देखा था लॉस फरहाद, एंड उस शो में भी कुछ ऐसी ही चीज़ें थी, मतलब ऐसा ही फील हो रहा था कि बहुत ज़्यादा लंबा खींचा गया जबकि नहीं होना चाहिए था। अगर शॉर्ट में रखा जाता तो वो शो काफ़ी अच्छा हो सकता था। ऐसे ही यहाँ पर भी अगर इसको शॉर्ट में रखा जाता, थोड़े एपिसोड कम होते, लेंथ थोड़ी कम होती, तो ये कुछ काफ़ी अच्छा हो सकता था, लेकिन नहीं है क्योंकि खींचा हुआ ड्रैग होता हुआ ये शो फील होता है। ऊपर से ट्रीटमेंट के नाम पर कुछ भी नहीं है पहले छः एपिसोड में, मतलब कुछ भी नहीं है। एक एक सीन था छठे एपिसोड में ही, वो ट्रक वाला जो शॉट था, तो वो मुझे कुछ इंटेंस थ्रिलर फील हुआ, वहाँ पर लगा कि अब ये कुछ अच्छा हो रहा है। लेकिन अगेन उसके बाद में जब जितने भी कॉन्वर्जेशन इस शो में चलती हैं सब बाउंस हो जा रही थी। मुझे बहुत बार, मतलब ऑलमोस्ट सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट के टाइम पर मुझे पीछे करके दोबारा से सुनना पड़ा। एक एक सीन को मैंने दो दो तीन तीन चार चार बार देखा है क्योंकि कॉन्वर्जेशन सब ऊपर से बाउंस हो जा रही थी, इन्वेस्ट ही नहीं हो पा रहा था, मैं कनेक्ट ही नहीं कर पा रहा था, रिलेट ही नहीं कर पा रहा, क्योंकि ठंडा है, लेंदी है, बोरिंग सा है, मतलब उतना ज़्यादा बोरिंग नहीं है कि आपको देखने का मन न करे। लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि अगर आपको सीजन टू का कोई लालच नहीं हुआ, क्योंकि मुझे सीजन वन सीजन टू देखना है, तो भाई सीजन टू का अगर मुझे लालच नहीं होता या सीजन टू अभी आने वाला नहीं होता तो भाई मैं डेफिनेटली इसको बीच में छोड़ देता एंड सीजन टू भी मैं कभी नहीं देखता। तो ये वाली हालत यहाँ पर हो जाती, मतलब मन नहीं करता कि इसको आगे भी कंटिन्यू करें, कोई एक्साइटमेंट इस शो में नहीं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम इस शो की यही है। एंड फिजूल में इतना लंबा खींचने की जरूरत नहीं है review को। एंड बहुत से लोगों ने इस शो को ऑलरेडी देखा हुआ, जिन्होंने नहीं देखा होगा hindi में आने के बाद देख ही लिया होगा। तो वही शो hindi में अवेलेबल है, आपने देखा, बहुत अच्छी बात है। एंड पूरी तरह से एटीन प्लस है, वॉयलेंस काफ़ी ज़्यादा है, न्यूडिटी भी है, गालियाँ भी हैं, तो ये है। बाकी बहुत सारे और भी इशूज़ हैं इस शो में जिस पर मैं और दस मिनट बात कर सकता हूँ, लेकिन यही कहूँगा कि एक्साइटमेंट नहीं, बहुत ज़्यादा ठंडा है, स्लो पेसिंग है एंड लेंदी फील होता है बहुत ज़्यादा, एंड एक्साइटमेंट नाम की तो कोई चीज़ ही नहीं है, एंड पूरी तरह से इंगेजिंग भी नहीं है, पूरी तरह से इंटरेस्टिंग भी नहीं है। कॉन्सेप्ट जो है वो अच्छा है, स्टोरी लाइन जो है वो अच्छी है, लेकिन उसका एग्जीक्यूशन और प्रेजेंटेशन अप टू मार्क नहीं है। तो ये है भाई just three and half star out of five इस शो के लिए। बाकी एक्टिंग की मैं बात करूँ, उस पर बात करना मैं भूल गया, तो जैक reacher को जिसने प्ले किया है Alan Ritchson ने बेहतरीन परफॉर्मेंस दी है, मतलब पूरी तरह से वो एक्टर यहाँ पर छा जाता है पूरी तरह से ही। एंड उसके अलावा ऑस्कर फिनली है जो वो पुलिस वाला ब्लैक बंदा जो था, एंड ऑस्कर वो रॉस्को कॉन्कलिन है वो पुलिस वाली, एंड वो जो विलन है यहाँ पर क्लिंकर क्लीनर क्लीनर, भाई विलन में कोई बात नहीं भाई, विलन को देखकर कुछ ऐसा लगना चाहिए जैसे आपको नफरत हो, कोई फील ही नहीं आता कि इस बंदे से मुझे नफरत हो सकती है या होनी चाहिए या कुछ हो सकता है ऐसा, तो वो वाली बात ही नहीं है भाई। कैरेक्टर डेवलपमेंट पर थोड़ा और अच्छे से काम किया जा सकता था, I guess मुझे ऐसा फील होता है। तो three and half star out of five show के लिए बहुत से लोग पूछते हैं कि दस में से कितना दोगे, कमेंट आते हैं मेरे पास कि दस में से कितना, भाई seven point five star out of ten इस शो के लिए। बाकी तो देखना चाहें तो देख लें, सीजन टू देखना है तो डेफिनेटली सीजन वन देखना पड़ेगा। सो ये है, आपने देखा है लिख के बताना, and like share and subscribe भी करना चैनल को, वीडियो को। And this is NiteshAnand signing off, thank you. I am very disappointed यार, ये नहीं सोचा था कि इतना ज़्यादा ख़राब ये शो होगा। तो ये है, थैंक यू.